दोस्तो स्वागत है आप सभी का एक और नए वीडियो में और आज की इस वीडियो में मैं आप लोग को बताने वाला हूं कि कैसे आप फिक्स कर सकते हैं की मैपिंग अगर आप अभी अभी खेलना स्टार्ट की हुए हैं ब्लू स्टैक के उपर और आपको प्रॉब्लम आ रही है की मैपिंग के साथ तो गाइज यह वीडियो आपके लिए वीडियो बहुत कमाल कर रहेगा वीडियो के एक तर पूरा देखना और विदाउट बेस्टिंग अनी के बाद आप जाएंगे सेटिंग पर और सेटिंग पर जाने के बाद आप जाएंगे कस्टमाइज बटन यहां पर आपको तीन अलग लग मोड देखने को मिलेंगे आप किसी को भी सेट कर सकते हैं मैं यहां पर थर्ड वाले पर खेलता हूं तो मैं आपको वही वाला कस्ट करेंगे hold और जहां पर भी आपने ड्रैक करेंगे वहां पर यह सेट हो जाएगा आप चाहें तो मेरे जो बटन से उनको कॉपी कर सकते हैं या फिर आप अपने अकॉर्डिंग जहां पर भी इन्हें प्लेस करना चाहते हैं यहां पर एक बार पहले प्लेस कर लो ताकि आपको गेम खिलते बाग कोई प्रॉब्लम ना है जब आपके यह वाले बटन्स जो है वो प्रॉपर सेट हो जाए कि मुझे कौन सा बटन कहां पर चाहिए उसके बाद आपको क्लिक करना होगा इस कीवोड बाले बटन के ऊपर यहां पर आप देखेंगे मेरी जो स्कीम है वो है 720p स्टेंडर्ड मैं इस पर ही खिलता हूँ यहां पर कापी सारे और डिफरेंट डिफरेंट मोट्स भी हैं जैसे की 1080p, 2K और स्मार्ट बट मुझे इन सभी के साथ कुछ ना कुछ प्रॉब्लम हो रही थी इस बजासे मैं खिलता हूँ 720p स्टेंडर्ड पर एंड 2.7 अपडेट के बाद बहुत सारे लोगों को इस स्मार्ट कंट्रोल के साथ भी प्रॉब्लम देखने को मिल रही है कि उनके कीवोड जो है वो प्रॉपर ली वर्क नहीं कर रहा है या फिर उनकी जो की मैपिंग है वो भी ठीक से प्रॉपर वर्क नहीं करती है तो ग कर सकते हैं जैसे कि मैं हाँ पर आपको अभी जो दिखाने वाला हूँ वो है 720p स्टेंडर्ड पर इसके बाद आप लोगो को क्लिक करना है कंट्रोल एडिटर पर जैसे ही आप कंट्रोल एडिटर पर क्लिक करेंगे इस तरीकी की बिंडो आपके सामने ओपन होगी जहां पर जी mostly keywords वाले जो player हैं पर जो emulator पर खेलते हैं उनके साथ यही वाले buttons के साथ वो खेलते हैं आप यह देखेंगे यह जो आपको deep head देख रहा है आप सिंपल इसको drag करके लाएंगे यहां पर लाकर आप इसे place करेंगे और आपका यह चीज़ सेड हो जाएगा बात करता हूँ म अगर आ pick up करने के लिए यह रहे गंस को change करने के लिए मैंने mouse wheel को up और down पर set करके रखा हुआ है और one और two से मैं यहाँ पर इसको single tap और rust mode पर gun का जो mode है उसको change कर सकता हूँ यह सारे button मैंने अपने according set करे हैं तो अब आप या तो मेरी ही इन controls को copy कर सकते हैं तो यहां पर अ अपने according इने set कर सकते हैं कि आप किस button से क्या करना चाहते हैं अभी अगर आप beginner और आपको नहीं पता है कि किस button से आप क्या करें तो guys यह जो मेरा setup है वो काफी basic label का है आप इसको follow कर सकते हैं definitely आपके gameplay improve हो जाएंगे तो guys देखा इतना आसान होता है blue stack या फिर किसी भी emiliter क के अंदर key mapping को set करना अब बात करते हैं उन लोग के लिए जो मेरे भाई smart control के साथ खेलते हैं और उन्हें problem आती है कि उनका जो keyword है वो properly work नहीं करता है तो उसकी एक simple सी trick मैं आप लोग को बताता हूं तो trick यह है कि आपको यहाँ पर अपने जो control है उसको छोड़ के बाकि जो button जो properly work नहीं करते हैं वो ठीक हो जाएंगे उसके बाद भी अगर आप लोग को कोई भी problem आती है तो आप comment section में बता सकते हैं मैं उसके लिए भी dedicated वीडियो ज़रूर लेकर आऊंगा लगी तो like, share and subscribe जरूर कीजिएगा नवचा शीचु को मैं मिलूँगा आपसे अगली वीडियो में तिल देन बाई